नमस्ते बच्चों, तो आज लेक्चर 9 स्टार्ट करने से पहले, हम आपके सामने exercise 8 का detailed solution डिस्प्ले कर रहे हैं, आप इन solutions को खुद के बनाए हुए solutions से match कीजेगा, और फिर अगर कोई doubt बचता है, तो आप हमसे contact कर सकते हैं, किसी भी तरीके से, या तो mobile पर, या फिर message कर सकत है WhatsApp पर, तो यह है subjective के solution और यह है आपके सामने, objective के solutions, और यह 5th and 6th question objective का, तो बच्चों में उमीद करते हैं, कि आप लोग regularly lecture attend कर रहे हैं, और exercise solve कर रहे हैं, तो आपको बहुत-बहुत धन्यवाद, और आपको बहुत-बहुत, मेरी तरफ से will wishes, कि आपको बहुत-बहुत, आप इस lockdown period में भी बहुत regular basis पर मेहनत कर रहे हैं, तो चलिए आज का lecture हम लोग start करते हैं, तो बच्चों, आज हम लोग third colligative property के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है depression in freezing point, आपनों को याद होगा कि हम लोग अभी colligative properties discussion कर रहे हैं, और हमने इससे पहले दो जो collig negative properties पढ़े हैं, पहला था RLVP, relative lowering of vapor pressure, और दूसरा था delta TB, elevation in boiling point, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, depression in freezing point, तो समझते हैं, इसका मतलब क्या है, depression in freezing point, तो चलिए जैसे माल लेजए, कि आपके पास दो कंटेनर है, एक कंटेनर में आपने pure solvent भर दिया है, जैसे ये वाला कंटेनर इसमें pure solvent भरा हुआ है, और दूसरा कंटेनर में solvent भरा हैं, आपने साथ में एक non-volatile solute जैसे की आपने यूरिया वगेरा कुछ, या sugar, या फिर salt, या और भी दूसरा कोई non-volatile solute होना चाहिए, या आपने add कर दिया है, पहले कंटेनर में solvent है, और दूसरे में solution है, solution solution मतलब solvent plus solute है, तो आप देखोगे, अगर यह solvent आपका water है, क्या है solvent? H2O है, अगर यह solvent water है, और आप water को चाहते हो, इसको freeze करना है, क्या करना है, आपको करना है, दोनों container में जो liquid है, उसको freeze करना है, यानि उसको solid state में convert करना है, तो आप देखोगे, कि जब pure water है, तो इसको freeze करने के लिए इस container को ठंडा करोगे, तो ठंडा करते करते, जब आप 0 degrees centigrade पर आओगे, तो यह freeze हो जाएगा, ठीक है, लेकिन जिसमें solution है, इसको 0 degrees और कम, for example, जो हो सकता है, आपको minus 1 degrees centigrade, या फिर इससे भी कम हो सकता है, temperature लाना पड़े, ताकि यह freeze हो सके, ताकि यह solution container है, तो यह जो बच्चों देखिए, कि solvent 0 degrees centigrade पर freeze हो रहा था, solution का freezing point और कम हो गया, तो यह जो कमी आया है freezing point में, इसी को बोलते है क्या, depression, depression मतलब कम हो जाना, decrement, यह है depression in freezing point, तो इसका जो symbol हम लोग यूज़ करते हैं, यह लिखते हैं, यह लिखते है, delta tf, देखिए यहाँ इसका मतलब है, depression in freezing point का, delta tf का मतलब है, is equal to initial freezing point, initial मतलब solvent का, initial freezing point, fp मतलब freezing point, यानि कि यह solvent का है, solvent का जो freezing point था, और minus solution का freezing point of solution, solution का freezing point कितना है, तो solvent का freezing point minus solution का freezing point तो ये value जो कालाता है वो कालाता है delta TF तो इस particular example में अगर हम लोग बात करें ये वाला जो example नीचे लिखा हुआ है इसमें अगर कोई पूछे कि solvent आपका boil हो रहा था कितने sorry, freeze हो रहा था कितने degree पर? 0 degree centigrade पर solution freeze हो रहा है 1 minus 1 degree centigrade पर तो delta TF कितना हो, freezing point का कितना decrement आया है तो वो आया है, देखिए सुरुवात में solvent का freezing point कितना था ये 0 था, तो 0 और minus और ये कितना final freezing point कितना हो गया solution का 1, तो 0 minus minus of 1 तो ये आगया ये 1 और degree centigrade चिक है? बच्चों कल हमने एक और बात किया था कि अगर ये जो delta TF निकाले हैं, कल हमने delta TV के बारे में बात किया था स्वरी तो कल हमने delta TV निकाला था, तो हमने देखा था कि जो temperature का change होता है वो degree centigrade हो या फिर Kelvin में बराबर हो तो अगर कोई पुछे कि delta TF का value Kelvin में कितना हुआ तो चलिए इसको Kelvin में convert कर लेते हैं तो देखे, 0 degree centigrade कितना Kelvin हुआ तो यह हो गया, 273 Kelvin और minus 1 degree centigrade तो यह minus हो गया और minus 1 degree centigrade कितना Kelvin हुआ तो minus 1 degree centigrade जो है आपका यह हो गया, 2, 270, 2 Kelvin तो यह जो value आया है आपका यह आ गया, depression and freezing point तो यह कितना हो गया, 1 Kelvin यानि कि जो temperature का change होता है वो Kelvin में हो और या फिर degree centigrade में हो, यह temperature का change दोनों cases में बराबर होते हैं ठीक है, बच्चों, freezing point depression से related अब हम लोग, दो महतोकून बात, दो important बात करने जा रहे हैं पहला तो यह कि how much, how much का मतलब, how much का मतलब जैसे आपने 1 kg water लिया इसमें अगर मान लो, एक mole मिला दिया आपने solute, जो कि non-volatile है तो एक mole solute मिलाया है, तो freezing point कितना कम होगा, यानि कि water का freezing point रहता है 0 degree centigrade, उससे कम हो करके कितना तक जाएगा, या फिर अगर आपने 2 mole solute मिला दिया 1 kg water में, तो फिर अगर 0 degree centigrade water का freezing point रहता है, तो वहाँ से कहां तक जाएगा, इसको बोलते है quantify करना, how much, कितना freezing point कम होगा, ठीक है, और जो दूसरा important बात है, वो है कि कैसे होता है, sorry कैसे नहीं, क्यों होता है, वाय, आखिर, non-volatile solute मिलाने से non-volatile solute मिलाने से, volatile solute मिलाने से, freezing point का depression, freezing point कम, क्यों हो जाता है तो ये दो important question का answer आज हम लोग ढूड़ेंगे, चलिए तो पहले हम लोग, पहले question के बारे हम बात करते हैं कि कितना freezing point depression होगा, how much तो बच्चों आपको हम एक बार, कल के class का थोड़ा सा remind करा रहे हैं, तो last class था हमने उसमें boiling point के बारे में बात किया, कि delta tb, जो boiling point का increment होता है, ये किसके proportional होता है, solute के molality, और फिर यहाँ से proportionality sign हटाया था, तो हमने बोला था, एक constant आता है, kb और into molality, तो इस तरह के से हमने quantify किया था, किसको, boiling point elevation को, boiling point कितना बढ़ेगा, तो depend करेगा molality पर, तो बच्चों वैसे ही, यहाँ पर भी हम लोग, freezing point के जो depression है, उसमें जो कमी उसको quantify कर सकते हैं, कि delta tf is proportional to molality, ठीक है, molality, and अगर आप यह proportionality sign हटाएंगे, तो constant आएगा, तो पहले constant kb बोलते थे, आपके constant को बोलेंगे, kf into molality का symbol यूज़ कर लते हैं, small m, ठीक है, kf, kf का क्या नम कहलाएगा, तो kf कहलाएगा, boy, sorry, freezing point, freezing point, depression constant, freezing point, depression, freezing point जो कम हो रहा है, उसके formula में आने वाला constant, freezing point, depression, constant यादा रहा है, कलम ने ऐसे ही, अलग-अलग नाम के भी के पढ़े थे, तो ऐसे ही, इसके भी अलग-अलग नाम है, दूसरा है, molal, molal depression constant, molal depression constant, ठीक है, molal depression constant, और तीसरा है, cryoscopic constant, cryoscopic constant, ठीक है, तब हम लोग बात करते हैं, इसके unit के बारे में, तो देखिए आपके पास formula क्या है, formula है, delta tf, delta tf is equal to kf into molality, और जो kf का unit हो जाएगा, kf is equal to हो जाएगा, delta tf divided by molality, delta tf है, freezing point का change, तो यानि इसका unit हो गया, kelvin, और divide by molality, molality का unit होता है, mol per kg, तो answer क्या जाएगा, unit का kf का unit हो जाएगा, kelvin, एक kg numerator में चला जाएगा, पर mol, तो ये ध्यान रखना unit आपको kf का, क्या unit है, kelvin kg पर mol, जाएगा, kf का unit हरे बच्चे को, ध्यान रहना चाहिए, kelvin kg पर mol, जाएगा, तो बच्चों, इसी concept को strengthen करने के लिए, जो concept है, आपका delta tf का quantification का इसे किया जाए, इसी concept को strengthen करने के लिए, हम लोग अब, एक question solve करते हैं, तो आपके समने देखिए बच्चों, एक question display हो रहा है, वो है, calculate the freezing point of aqueous solution, aqueous solution का freezing point पूछा जा रहा है, जिसमें क्या है, one more urea, और urea बोल दिया गया है, non-volatile solute बच्चों, देखो, अगर नहीं भी बोला जाया तो आपको हमेशा urea को क्या मानना है, non-volatile मानना है, किसमें मिलाया गया है, तो one kg of water में, और water का kf दिया वाया आपको, one point eight six Kelvin kg per mole, चीक है, तो आप वीडियो को pause करके solve करेंगे, और फिर मेरा solution देखेंगे, तो चलिए solve करते हैं, इस question को, इसका solution होने वाला है, delta tf is equal to, delta tf is equal to kf into molality, चलिए kf का value पूट करते हैं, इस equation में, kf है, one point eight six Kelvin kg per mole, और molality है होता है, molality होता है, mols of solute, solute के mole कितना है, तो यह देखोगे, solute के mole है, one mole, one mole solute है, mols of solute by mass of solvent in kg, तो solvent का mass कितना है, one kg of water, divide by one kg, तो आप देखोगे, यहाँ पर, केजी से cancel होगया, केजी, mol से cancel होगया, mol, और यह answer आगया, आपका one point eight six Kelvin, ठीक है, इतना कम होगया है, freezing point water का, अब water का normal freezing point कितना होता है, fp of water, water का freezing point कितना होता है, यह होता है, two seventy three Kelvin, अगर Kelvin में बात किया जाए, और centigrade में होता है, zero degree centigrade, तो freezing point of solution, fp of solution, solution का freezing point कितना हो जाएगा, solution का freezing point हो जाएगा, जो water का freezing point है, उससे थोड़ा सकम, तो water का freezing point था, pure water का two seventy three, यह हो गया, two seventy three Kelvin, minus one point eight six Kelvin, तो answer कितना आगया, यहाँ से answer आगया आपका, two seventy one point one four Kelvin, अब इसको चाहें तो आप centigrade में बदल भी सकते हैं, और नहीं भी बदल सकते हैं, यह आपका answer हो गया, solution का freezing point, two seventy one point one four Kelvin, चलिए बच्चों, एक और question आपके सामने display हो रहा है, इसको भी आप लोग solve करेंगे, तो यह जो question है, वो है, what mass of iodine, iodine का mass पूछा जा रहा है, अपसे what mass of iodine needed to reduce the freezing point of thousand gram, यानि one kg basically, one kg benzene, यानि benzene एक solvent है, कैसे है, क्योंकि benzene के freezing point के बारे में बात कर रहा है, तो benzene है solvent होगा, two three point five degree centigrade, तो benzene के freezing point को कहां तक लाना है, आपको three point five degree centigrade तक लाना है, तो benzene का normal freezing point कितना होता है, तो लिखा हुआ इदर देखिए, freezing point and cryoscopic constant, यानि कि KF of pure benzene are, freezing point है, benzene का normal freezing point है, five point five degree centigrade, उसको कम करके three point five तक ले जाना है आपको, और फिर, यह है, five KF का जो value हो है, five Kelvin kg per mole, यह question आप सभी लोग, स्वाल करेंगे, iodine का formula होता है, I2, iodine का formula क्या होता है, I2, और इसका molar mass, iodine का atomic mass होता है, 127, into 2 कर देंगे, तो molar mass आजएगा, कितना आगया, यह आगया, 254, ठीक है, यह gram per mole में आगया, iodine का molar mass, ठीक है, यह value हमने आपको दे दिया, आपको फिर से video को pause करके question को swallow करना है, और फिर मेरा solution देखना है, तो देखिया, हमें करना क्या है, इस question में, फिर वही करना है, हमें delta tf इस बार दिया हुआ है, delta tf, यह होता है, kf into molality, ठीक है, small m मतलब molality, इस बार fortunately delta tf दिया हुआ है, यहाने कि freezing point का depression, तो कितना है freezing point का depression, तो यह है, point five point five degree centigrade से 3.5, तो यहान पर delta tf हम calculate कर लें, तो यह है, five point five degree centigrade से कम होगे कितना आया है, three point five, तो इतना कम होगे है, delta tf, ठीक है, और is equal to kf into m है, तो kf का भी value है, हम रख देते हैं इस question में, kf का value है, five Kelvin kg per mol, और molality कितना है, तो molality यानि कि आपको mol of solute, n solute, solute क्या है, iodine है, n iodine, mol of iodine में mass of solvent in kg, तो solvent कौन सा है, solvent है आपका benzene और उसका mass दिया हुआ है, और कितना 1000 gram, यानि 1 kg, तो यह 1 kg, तो यहाँ से आपको निकल जाएगा, mol of benzene, और फिर mol of benzene से निकल जाएगा, mass of benzene, तो चलिए इसको आगे solve करते हैं, तो यह जो आपका इदर आया है, value delta tf का, यह आया है, degree centigrade में कितना आजाएगा, तो यह आजाएगा, 5.5 चे 3.5, प्यानि कि 2 degree centigrade आगया, freezing point का depression, लेकिन हमको पता है कि जो temperature का change होता है, वो degree centigrade और Kelvin में बराबर होता है, तिसलिए हम degree centigrade को मिटा दे रहे हैं, और यहाँ पर लिख दे रहे हैं, 2 Kelvin, ठीक है, यह बात सबको ध्यान आजाना चाहिए, कि degree centigrade में जो temperature का change होता है, वोई change किस में होता है, Kelvin में होता है, ठीक है, बराबर होता हैं यह values, तो यहाँ से आगया, 2 Kelvin is equal to, right side में आपका अनसर आगया, देखिए, यहाँ पर, यह kg से kg चला गया, और यह अनसर आगया, 5 Kelvin, 5 Kelvin, 5 Kelvin, per mole, into mole of iodine, तो यहाँ से देखिए, यह Kelvin से, 1 Kelvin भी cancel हो जाएगा, तो आपका अनसर कितना आगया, mole of iodine is equal to, mole of iodine Ni2 is equal to, 2 by 5 mole, ठीक है, 2 by 5 mole आगया, iodine का, अब आपको iodine का मास निकलना है, यहाँ से आप बहुत आसाने से निकल सकते हो, mass of iodine I2 is equal to, mole into molar mass, 2 by 5 mole into molar mass कितना है, वो है, 254 gram per mole, तो यहाँ से आपको iodine का मास ग्राम में निकल करके आजाएगा, तो यह multiply करने के बाद आपका answer आजाएगा, 101.6 gram, यह आपका answer हो गया, तो चलिए बच्चों, हम लोग थोड़ा सा और KF के बारे में जानते हैं, more about KF, KF के बारे में थोड़ा सा और जानकारी जूटाते हैं, तो पहले बता देंगे, KF जो होता है, यह किस के लिए define के जाता है, KF किसका property है, तो KF is characteristic of, characteristic of, of, solvent, solvent का मतलब कि water के लिए KF अलग होगा, alcohol का KF अलग होगा, ठीक है न, अब water में आप नमक मिलाओ, water में यूरिया मिलाओ, solute कुछ भी मिलादो, वो नमक हो या यूरिया हो, उससे KF के value पर फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है न, KF किसका behavior है, तो KF water, यानि solvent का behavior है, alcohol का behavior है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, दूसरी बात, KF को experimentally calculate कैसे किया जाए, तो देखिए, अपने formula पड़ा है, KF is equal to, sorry, delta TF is equal to, KF into molality M, आपको KF experiment करके पता करना है, experimentally, experimentally KF निकलना है, तब क्या करोगे, molality ले लो, 1, molality 1 लेने का मतलब, 1 mol solute ले लो, 1 mol urea ले लो, और solvent कितना लोगे, 1 kg water में मिला दो, 1 kg solvent ले लो, तो जब molality 1 ले लेंगे, तो delta TF, जो है आपका हो जाएगा, KF के, बरावर into 1, तो देखिए, molality 1 ले करके, delta TF, यानि freezing point का जो depression होगा, जो कमी आएगा freezing point में, उसी का numerical value किसके बरावर हो जाएगा, KF के बरावर हो जाएगा, इसी लिए KF का एक और एक जो नाम है, वो है, molal depression constant, molal depression constant का मतलब आप समझ गयाओंगे क्यों, क्योंकि, जब solution की molality 1 हो, कितनी हो molality, जब solution की molality 1 हो, तब, जितना delta TF होता है, जब freezing point का जो depression होता है, उसी का numerical value KF के बरावर होता है, इसी लिए में, molal depression constant, अब चलिए, आपको थोड़ा समझ याद दिलाते हैं, कि कल हमने एक formula पढ़ा था, KB के बारे में याद आ रहा है, KB is equal to RTB square by LV, ये KB को calculate करने का empirical formula था, ऐसा है एक formula KF के लिए होता है, तो KF को theoretically इस formula से calculate किया सकता है, वो formula है क्या, कि KF is equal to, KF is equal to RTF square by LF, अब बुलेंगे इसमें RTF square by LF ये सब क्या है, तो देखिए R तो बहुत किलिए रहा है, R क्या है, universal gas constant, जिसका value के लम ने बताया था होता है, 0.082 liter atmosphere per mol Kelvin, ठीक है ना, और दूसरा unit इसका joule में होता है, 8.314 joule per mol Kelvin, और तीसरा unit होता है, 1.99 केलोरी में, केलोरी पर mol Kelvin, ये 1.99 को आप 2 भी लिख सकते हो, 2 केलोरी पर mol Kelvin, ठीक है, तो R का ये value हो गया, इसमें देखिए, TF क्या है, तो TF है, normal freezing point, किसका solvent का, normal freezing point, FB मतलब freezing point, of solvent, normal freezing point of solvent, लेकिन ये इसका unit क्या रखना है, तो Kelvin में freezing point लेना है आपको, ठीक है न, normal freezing point of solvent, के Kelvin, और एक quantity है क्या, LF, LF है, देखिए, LF जैसा एक और quantity, आपने सुना होगा, enthalpy of fusion, या इसका नाम है, latent heat of fusion, या फिर enthalpy of fusion, delta HF, सुना होगा आपने ये, इसका मतलब क्या हुआ, latent heat of fusion का मतलब है, कि one unit mass ले लो क्या, one unit mass, किसका लेना है one unit mass, तो आपको solvent लेना है, liquid solvent, one unit mass, solvent, जो कि liquid रहेगा, उसको convert किज़े किसमे है, solid में, तो liquid को solid में convert कर दें, तो energy release होता है, तो जो energy release होगा, इस process में, जो energy release होगा, energy released, is equal to यही कहल अलईगा, latent heat of fusion, तो देखे, latent heat of fusion का भी, अलग-अलग unit हो सकता है, जैसे, इसका unit हो सकता है, latent heat of fusion का, कि कुछ यहीनिघे का unit होगा, calorie पर ग्राम हो सकता है, या हो सकता है, Joule पर ग्राम, एसा अलग-अलग units हो सकते हैं या जूल पर या किलो जूल पर किलो ग्राम भी हो सकता है पर केजी तो यह अलग-अलग units हैं तो इस formula को use करने में बस एक important point ध्यान रखना है आपको वो क्या कि आपको LF का जो unit है LF का unit और R का unit consistent होना चाहिए consistent होने का मतलब क्या है मतलब यह है कि LF और R का unit इस तरीके से use करोगे कि KF का unit निकल करके आजाए Kelvin kg पर mode यह बस दियान रखना है कि LF और R का unit इस तरीके से use करना है कि KF का unit आजाए Kelvin kg पर mode तो चलिए एक question solve करेंगे तो हमको समझ में आ जाएगा तो देखिए बच्चों question display हो रहा है calculate cryoscopic constant मतलब KF calculate करने पूछा जा रहा है किसके लिए water water जो कि एक solvent है क्या-क्या दिया हुआ है if its latent heat of fusion is 80 kilory per gram तो KF आपको निकालना है चलिए आप वीडियो को pause करके solve किजिए और फिर solution देखेगा तो देखिए इस question में आपको पहले सबसे पहले formula लिख लेना है KF का क्या formula होता है यह होता है RTF square by LF अब इसके values रखने हैं और हमें ध्यान रखना है कि KF का जो unit आना चाहिए किसमें आना चाहिए यह आना चाहिए किल्विन kg per mole ठीक है चलिए R का value हमें पता है तो LF का value सबसे पहले रख देते हैं तो LF का value क्या है LF का value है 80 कलोरी पर ग्राम तब आर्क LF का value जैसे ही अपने कलोरी में रखा ता आपको सब्सक्राइब आगए तो R का value रखना है कलोरी में तो देखिए सिंप्लिसिटी के लिए हम वन पॉइंट नाइन यह जगा पली देते हैं 2 कलोरी पर mole Kelvin यह R का value है ठीक है और इधर रखना है TF वाटर का normal freezing point कितना होता है Kelvin में तुसको हम ले लेते हैं 273 Kelvin हलागी होता है 273.15 273.15 होता है लेकिन हम लोग 273 मान करके solve कर सकते हैं question को तो 273 Kelvin का square कर देना है अब पहले हम unit match करा लेते हैं क्या left side का unit है right side भी यह unit आने वाला है तो देखते हैं चलिए तो आप देखिए यहाँ पर आपका यह है Kelvin इधर एक है और इधर दो Kelvin है तो यह Kelvin एक Kelvin बचा रहेगा तो Kelvin तो कर आग आ गया केलोरी से केलोरी कट जाएगा ठिक है केलोरी से केलोरी भी कट गया डिवैट वे मूल मूल आपका नीचे में निमिनेटर में रहेगा तो मोल इधर है अब बचाए जो पर ग्राम है किलोरी पर ग्राम अभी इधर आपको क्या चाहिए यूनिट केजी है तो यह ग्राम अगर निमिनेटर में जाएगा तो ग्राम रहेगा किलोरी पर ग्राम को हमको किलोरी पर केजी में कनवर्ट करना पड into 273 Kelvin का square कर दिये और divide by दिखिएगा तो आपके समने value क्या है value है 80 kcal per gram यानि कि इसका मतलब समझा जाए 80 kcal per gram का मतलब हुआ कि 80 kcal energy release होता है latent heat of fusion है ना यानि कि इनर्जी रिलीज होता है कब जब 1 gram water 1 gram liquid convert होता है किसमे solid में ठीक है ना तो 1 gram liquid जब solid में convert होता है 80 kcal energy होता है तो यहीं पर आगर आप 1 gram के जगापर क्या कर लें 1 gram के जगापर क्या कर लें sorry 1000 gram liquid ले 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 यानि कि 1 kg liquid ले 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 तो 80 kcal से ज़्यादा energy लेज होगा कितना होगा 80,000 हो जाएगा यह हो गया 80,000 तो 80,000 kcal ले ले लेंगे तो आपका 1000 gram liquid freeze हो जाएगा यानि कि 1 kg liquid freeze हो जाएगा हम लोग क्या करते है देखिए this is equal to यहाँ पर जो value रखना है आपको यह value रखना है 1000 into 80 kcal और तब नीचे क्या आगया पर kg ठीक है और इसको अगर आप solve करेंगे तो answer कितना आजागा अब आपका answer unit के साथ consistent रहेगा और वो answer आएगा इसको solve करेंगे तो यह आजाएगा 1.86 kcal पर mole यह आपका answer आगया क्या answer है 1.86 kcal पर mole ठीक है अब देखिए हमने किया क्या है इस question में हमने क्या यह है कि यहाँ पर हमने value लिया है r का यह value है tf का और यह value lf का है directly जो की calorie per gram में हमने इस formula मस एक चीज़ modify किया देखिए क्या किया हमने kf is equal to r का value तो आजटी रखा है r tf square vajt रखा है lf का value दिया हुआ था calorie per gram में यह 80 क्या था calorie per gram में lf का value दिया हुआ था उसको हमने thousand से multiply कर दिया यानि कि thousand lf किया है जिसमें lf क्या है यह calorie per gram में है तो देखिए कुछ बूख क्या करता है इसी को formula बनाता है और बोलता है कि भाईया तुम याद रखोगे तुमको याद रखना है कि lf के value रहना चाहिए कि इसमें calorie per gram में लेकिन हम बच्चों को यह formula यूज करने का recommendation नहीं करते हैं वो इसलिए क्योंकि यह formula है देखिए यह वाला जापका formula है यहाँ पर यह universal formula है यह वाला formula इस formula को आप use किजिए और unit आप खुद से देखिया ना आपको इतना intelligence लगाना होगा कि unit खुद से देख करके consistent unit में kf का answer लिया है तो इसमें आप कभी फसेंगे नहीं अधरवाज आपको याद रखना पड़ेगा कि LF का value यहाँ पर किसमें होना चाहिए calorie per gram में कभी unit change कर दिया तो फिर formula फिर से change करना पड़ेगा ठीक है ना इसलिए यह formula universal है इसको आप ध्यान रखिये और unit consistent होना चाहिए यह ध्यान रखना है ठीक है तो बच्चों देखिये एक ओर question आपके समने display हो रहा है वो है calculate the cryoscopic constant of a liquid having freezing point 27 degree centigrade and the latent heat of fusion is 6 kilojoule per mole यह किसका latent heat of fusion है तो वही liquid जिसका kf पूछा जा रहा है आपसे और उसी liquid का molar mass भी दिया हुआ है molar mass कितना है 50 gram per mole देखिये ऐसा है यह question कल हमने पूछा था boiling point elevation constant kb के बारे में एक brain teaser में तो यह question हम detail में solve करेंगे अगर किसी को kb वाला question में sorry कल हमने kb के बारे में पूछा था kb वाले question में अगर कोई doubt है तो वो भी अब आपका solve हो जाएगा चिक है आप लोग एक बार वीडियो को pause करके पहले यह जो answer है इसको लाने का कोशिस कीजिए अगर नहीं आता answer तब solution देखिएगा तो देखिए solution है बहुत यहांसान इस question का भी करना क्या होगा आपको सबसे पहले kf का formula लिख लेना है kf का formula होता है r tf square by lf ठीक है अब आप क्या किजिए सबसे पहले lf का value लिख लेगे lf का value लिखने से क्या होगा आपको r का कौन सा unit use करना है वो पता चलेगा तो lf है 6 kilojoule per mole तो इसको करते हैं ऐसा unit में लिख देते हैं कि यह 6 kilojoule को जागा 6000 joule per mole ती यह lf का value आगया और फिर r का देखिए इधर joule है तो r का value आपको यूज़ करनेंगे 8.314 joule per mole Kelvin और into tf freezing point देखिए 27 degree यानि की centigrade में है Kelvin में बदलेंगे तो हो जागा 300 Kelvin ती हो गया 300 Kelvin और इसका square कर दिया आपने अब आपको चुपके से एक बाद देख लेना है क्या कि यह जो है इसको swallow करेंगे तो क्या kf का unit Kelvin kg per mole निकल के आएगा अगर नहीं आएगा तो इधर हमको कुछ modification करना पड़ेगा तो देखते हैं एक बार देखिए तो यहाँ पर आपका जो r का value है यहाँ यह जूल से यह वाला जूल कैंसिल हो जाएगा ठीक है यह जो Kelvin है यहाँ पर Kelvin square है तो Kelvin बचेगा तो Kelvin तो आगे आपका और क्या है यह पर मूल इधर देखिया r के unit में तो पर मूल भी आ गया अब आपका kg की दर से आएगा तो kg लाने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें तो यह जो 6000 है यह वाला value यह जो है 6000 Joule पर मूल यह latent heat of fusion है तो इसको convert करना पड़ेगा किसमें इसको convert करना पड़ेगा कु पूरा focus इस पर लगाते हैं कि कैसे यह 6000 Joule पर मूल को सरी Joule पर मूल को X Joule पर kg बना लिया जाए ठीक है तो देखिए वच्छों हमारे पास है 6000 Joule पर मूल इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब हुआ 1 Moule 1 Moule solvent अगर हम लोग लेते हैं उसको liquid से convert करते हैं किसमें solid में तो कितना energy release होता है तो यह release होता है 6000 तो हमको पता करना है कि अगर 1 Moule के जगा पर कितना ले ले लें तो 1 kg ले लेंगे 1 kg liquid को अगर solid में convert करेंगे तो कितना energy निकलेगा तो यही आ जागा क्या Joule पर kg में आ जागा तो देखिए 1 Moule 1 Moule जो solvent है वो कितना solvent कितना kg या कितना ग्राम है हमें पता है कि वो 50 ग्राम solvent कितना है 50 ग्राम मोल और मास देखिए का question में दिया हुआ है 50 ग्राम पर मोल तो 50 ग्राम liquid को आप solid में convert कर रहे हैं तो कितना energy release हो रहा है 6000 तो अगर आप देखिए यहां से unitary method ल लगा energy लगया 6000 Joule इसलिए answer is 6000 Joule पर मोल तो वहीं पर अगर आप 50 ग्राम जिए अपर अगर 1 ग्राम लें तो कितना होगा energy required होगा 6000 Joule by 50 और अगर आप 1 ग्राम के अपर 1000 ग्राम लें यानि 1 kg लें तो कितना energy लगया यह हो जाएगा 6000 Joule by 50 और यह इतना answer आजाएगा 1000 ग्राम 1000 ग्राम तो यह answer आपका आगया इदर से 12 into 10 to the power 4 हो गया तो basically आपका जो 6000 Joule per mole था उसके corresponding के quantity मिल गया 12 into 10 to the power 4 Joule per kg और 6000 Joule per mole के जगह पर हमें 12 into 10 to the power 6 Joule per kg वाला value पूट कर देना यह value आपको वहाँ पूट कर देना है तो यह फिर से हम लोग question में चलते हैं तो यह देखें आपके सामने question है तो आपको value as it is पले लिख लेना उपर वाला 8.314 Joule per mole into Kelvin और into 300 Kelvin का square और divided by यह जो 6000 Joule per mole था यहां क्या लिखना है यह लिखना है 12 into 10 to the power 4 Joule per kg अब देखेगा आपका जो proper unit में exactly answer आजाएगा तो देखेए पले unit देख लेते हैं unit में क्या होगा देखें यहां से Joule से Joule cancel हो जाएगा यह mole बचा रहेगा Kelvin से इदर एक Kelvin cancel हो जाएगा तो आपका answer आजाएगा यह और numerical calculation करेंगे तो आजाएगा 6.23 और unit आपका आगया unit आगया देखें यहां से Kelvin बचा और यह केजी चला गया numerator में यह वला केजी तो Kelvin केजी पर mole यह answer आगया बच्चों ठीक है चलिए बच्चों एक और question हम लोग solve करेंगे आपके सामने डिस्प्ले किया जा रहा है यह question 1 mole urea, urea मतलब एक non-volatile solute है उसको 1 kg solvent में mix किया गया solvent का KF दिया हुआ है 2 Kelvin kg पर mole और solvent का normal freezing point दिया हुआ है 300 Kelvin तो पहला question क्या है पहला question है calculate the freezing point of solution so formed कि जो solution मना है solution का freezing point basically आपको delta TF निकालना पड़ेगा पहले तो चलिए आप लोग pause करके वीडियो को solve कर लेजेगा और फिर मेरा solution देखेगा पहले part का, पहले part का solution देखने के बाद फिर से वीडियो को pause किजेगा फिर दूसरा part solve किजेगा और फिर दूसरे part का solution देखेगा तो चलिए पहले part का solution तो आपको सबसे पहले delta tf निकालना पड़ेगा और delta tf होता है kf into molality और kf का value है 2 Kelvin kg per mol और molality होता है mol of solute by mass of solvent in kg तो solute का mol कितना yuria है जो कि non-volatile solute है और वो है 1 mol और solvent का mass है kg में 1 kg अब यहां से इसको solve करेंगे तो आपका answer क्या आजागा देखिए यह kg kg cancel हो गया और यह mole से mole cancel हो गया तो आपका answer आगया 2 Kelvin ठीक है तो freezing point का change आगया 2 Kelvin तो इसका मतलब हुआ कि solution का freezing point freezing point यानि 2 Kelvin का change यानि 2 Kelvin freezing point घड़ गया तो Tf- यानि freezing point of freezing point of solution या उसका freezing point आपका हो गया 300 minus 2 300 minus 2 Kelvin that is 298 Kelvin यह आपका answer हो गया और इस answer को हम यहाँ पर पहले part के side में यहाँ पर लिख दे रहे हैं यह इसका answer आगया पहले part का 298 Kelvin ठीक है अब फिर से आप लोग वीडियो पहुच किजिएगा दूसरे part को solve किजिएगा और उसके बाद मेरा solution check किजिएगा ठीक है दूसरा part कहता है if after some time थोड़ी दर के बाद क्या हुआ the solution freezes at 296 Kelvin यह कैसे हो सकता है हमने तो पता कि solution का freezing point कितना हो था 298 यह बोल रहा है freezing point और कम हो गया 296 Kelvin then calculate XC यहां पर extra गया है then calculate the amount of liquid that has been converted to solid चले पर देखते हैं यह freezing point 296 पर आया कैसे होगा तो देखिए आपके पास यह एक container है और जिस container में आपका liquid रखा हुआ है ठीक है और इस liquid के साथ साथ क्या है इसमें मिला हुआ है non-volatile solute तो देखिए हम यह assume करके चलते हैं कि जैसे जैसे आप इसको freeze करने कोशिज करने ठंडा करने आप इसको cool करने ठीक है तो क्या होगा इस solution का जो कुछ part है वो solid बन जाएगा तो यह कुछ part बन गया है solid और जो बचावा part है वो liquid state में इदर है तो हो क्या रहा है कि जो liquid part है तो जितना भी solute particle है यह जो solute particle है यह सभी solute particle चले जा रहे हैं liquid वाले portion में यानि कि हम assume कर रहे हैं और यह हमें मानना पढ़ता है और ऐसा ही generally होता है कि यह जो solute है solute do not या does not freezes solute freeze नहीं करता है वो कितर आ जाता है does not freezes it remains in the solution it remains in solution in solution यह solution में मिलता चला जाता है यानि कि देखिए आप अगर आपके पास solvent मान लिए water है तो यह आपका हो गया ice और यह हो गया water तो basically कोई भी solute होता है वो water में जादा खुलता है ice में नहीं खुलता है इसलिए जब ice बनने लगता है यानि कि यह solid जब freeze होने लगता है liquid जब ice बनने लगता है तो solute उदर से निकल के किदर चला जाता है यह सभी solute आ जाते हैं आपको liquid के अंदर तो हुआ क्या देखिए धीरे धीरे इस liquid के अंदर solute तो वही है solute का amount fixed है और liquid का amount कम होता जारे तो होगा क्या आपका time के साथ साथ molality यह देखिए इस container में molality होता है molality is equal to mol of solute जो कि fixed है by mass of solvent in kg solvent का mass लेना पड़ता है आपको किस में kg में solvent का mass घड़ता चला जा रहा है यह fixed है यह है constant आपका तो molality बढ़ता चला जाएगा और जब molality बढ़ता जाएगा तो होगा क्या delta tf है kf into m molality आपका बढ़ता है तो क्या होगा delta tf freezing point का depression बढ़ेगा यहनि कि freezing point में decrement हो रहा है वो decrement ज़ादा ज़ादा होता चला जाएगा और इसलिए freezing point घड़ता चला जाएगा इसलिए आप देख रहे हैं कि freezing point घड़के कितना आ गया है तो चलिए आप हम लोग इस question को solve करते हैं फ़ले आप यह देख लिए हमने जो freezing point और further क्यों कम हुआ इसको जो explain किया है इसको आप note down कर लिजिए चलिए था हमें पता है कि जो part 2 को solve कर रहे है तो उसमें जो delta tf' है नया tf तो freezing point कितना कम हुआ है तो freezing point पहले solvent का freezing point था 300 और finally कम होगर कितना आ गया 296 यहनि 4 Kelvin कम हो गया 300 minus 296 Kelvin तो freezing point का exact depression हुआ है 4 Kelvin तब हम क्या करते हैं कि delta tf का formula यूज कर लाते हैं delta tf is equal to kf यह जो कि constant है into molality जो कि change हो रहा है और molality कैसे change हो रहा है देखिए delta tf आपका 4 Kelvin kf कितना है kf दिया हुआ है 2 Kelvin kg पर mol यह question में दिया हुआ है into molality molality होता है mol of solute जो कि 1 mol है वो solute का mass तो change हो नहीं रहा है जो भी solute है वो liquid के अंदर रहा है तो solute है 1 mol solvent में देखे क्या हुआ है कि कुछ liquid solvent solid में convert हो गया है यही solvent कम हो गया है तो इस formula में हमें mass of solvent नहीं पता है कितना आ गया तो इसको solve करते हैं हम लोग देखें यहां से Kelvin से Kelvin कैंसिल हो जाएगा यह mole से mole कैंसिल हो जाएगा और यहां से आपका mass of solvent आ गया mass of solvent यह आ गया is equal to यह आ गया 0.5 इसको solve करेंगे 0.5 आ गया 2 by 4 0.5 के जी तो यह जो solvent का mass है यह solution के अंदर यानि यह liquid state में है यह solution के अंदर है यानि कि solution के जगपर हम क्या लिख सकते हैं कि यह liquid form है यह किस form है liquid form है तो कितना mass solid form में convert हो गया होगा तो mass converted to solid तो आपको पता है total एक केजी तो था ही solvent देखे सुरात में question में लिखा हुआ है 1 kg of solvent तो एक केजी solvent था उसमें 0.5 केजी solution के अंदर liquid state में है solid कितना बन गया 1-0.5 केजी convert हो गया है solid में तो answer आगया 0.5 केजी solid में convert हो गया चीक्या बच्चों चलिए तो बच्चों class के starting में हमने आपको बताया था कि जो freezing point का depression हो रहा है हमने बोला थे इसमें दो बाते करेंगे एक तो ये कि इसको quantify किया जाए कि freezing point का depression कितना होता है कितना solute मिलाएंगे तो कितना depression होगा how much कितना freezing point कम होगा तो quantify कि हमने एक formula से क्या formula है delta tf is equal to kf into m और दूसरा बात हम बोले थे करेंगे कि freezing point का depression होता क्यों है why तो बच्चों हम आज के class में यह question discuss नहीं कर रहे है इसका discussion अगले class में करेंगे तब तक आपको हम यह homework जते हैं कि आपको सूचना है कि freezing point क्यों कम हुआ था हमने आपको बताया था यादा रहो कि delta tb में हमने आपको बताया था कि boiling point का elevation क्यों हुआ था अब यह वाला question freezing point का depression क्यों हुआ है यह question का answer आपको अगले class तक ढूढ़ने का कोशिस करना है नहीं मिले या मिल जाए किसी भी case में हम आपको अगले class में बतायेंगे तो चलिए हम लोग हम अभी आपके सामने डिस्प्ले कर रहे है इस lecture पर based exercise और उसके बाद हम लोग मिलेंगे next lecture में तो बच्चों आज के lecture पर based exercise 9 जो है आपके सामने डिस्प्ले किया जा रहा है यह exercise 9 में 3 subjective questions है और total 10 objective questions है तीन objective इदर डिस्प्ले हो रहा था अभी यह total आपके सामने 7 objective questions अभी दिखाई दे रहा है और फिर यह total 10 objective questions है और उसके answer keys आपको दिये हैं तो आप इन questions को solve किजिए और फिर हम लोग अगले class में मिलते हैं चलिए thank you very much